हेलो फ्रेंड्स, endometriosis सीरीज के इस चौथे वीडियो में आपका स्वागत है। मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको एंडोमेट्रियोसिस की सर्जरी के बारे में बताने जा रही हूँ। यानी कि यदि आपको डॉक्टर ने सर्जरी एडवाइस कर दी है एंडोमेट्रियोसिस के लिए, तो अब आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि सर्जरी होने के बाद आपको क्या रिलीफ मिलेगा, सर्जरी के दौरान क्या-क्या होगा और सर्जरी से पहले आपको क्या तैयारियां करनी पड़ेगी और सर्जरी के बाद क्या परहेज रखने पड़ेंगे। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि सबसे पहले ये समझना होगा कि आपको आखिर सर्जरी एडवाइस क्यों करी गई है। यानी कि यदि एंडोमेट्रियोसिस के लिए सर्जरी एडवाइस की गई है तो हो सकता है कि आपकी ओवरी में सिस्ट हो या यूट्रस के अंदर गांठ हो या आंतों के अंदर नोड्यूल हो या आपको बहुत ज़्यादा पेन हो रहा हो, तो ऐसी किसी भी एक स्थिति में आपको सर्जरी एडवाइस की जाती है। और इसके साथ ही साथ यदि आप प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं और आपको प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है तो भी सर्जरी एडवाइस की जाती है, जिसमें कि दूरबीन की जांच और इलाज साथ के साथ किया जाता है। तो किसी भी कारणवश यदि आपको सर्जरी एडवाइस की गई है तो सर्जरी जनरली दूरबीन से हो जाती है। बहुत ही कम केसेस में चीरा लगाकर सर्जरी करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि आजकल टेक्निक बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई है और सभी डॉक्टर दूरबीन की पद्धति से अच्छे से भली भांति वाकिफ़ है। लेकिन डेफिनेटली एंडोमेट्रियोसिस की सर्जरी एक चैलेंजिंग सर्जरी होती है। It is not an average surgery. इसको लेवल फोर सर्जरी करने वाले डॉक्टर ही परफॉर्म कर पाते हैं। इसलिए डॉक्टर आप जब भी चुनें अच्छे से देखभाल कर समझ कर चुनें। दूसरा, जब भी सर्जरी प्लान की जाती है तो आपको डॉक्टर से अच्छे से ये समझना चाहिए कि आपकी सर्जरी में एग्जैक्टली क्या प्लान किया गया है। कई बार ट्यूब्स के अंदर पानी या ब्लड भरने के कारण ट्यूब्स में हाइड्रोसाल्पिंक्स बन जाता है, यानी ट्यूब्स फूल जाती हैं, तो उनको निकालने की ज़रूरत होती है। तो ऐसी स्थिति में आपके प्रायर कंसेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो डॉक्टर से ये समझना ज़रूरी है कि आपका कौन सा हिस्सा वो निकालने वाले हैं और कौन सा हिस्सा बचाने वाले हैं। आपकी सर्जरी फर्टिलिटी प्रिजर्विंग सर्जरी है या आपकी सर्जरी रेडिकल सर्जरी है, जिसमें कि बच्चेदानी, अंडेदानी और नलियाँ वगैरह सब कुछ निकाल दिया जाता है। तो पहले तो ये डिसाइड होगा कि आपकी सर्जरी किस प्रकार की है। यदि आपकी फर्टिलिटी प्रिजर्विंग सर्जरी है, यानी कि आपको बच्चे के लिए या पेन के लिए आपको सर्जरी की जा रही है जिसमें कि यूट्रस और ओवरीज नहीं निकालनी है, तो ऐसी स्थिति में आप पहले समझ लीजिए डॉक्टर से क्लियर कट कि होने वाला क्या है। यदि आपको डॉक्टर ने बताया है कि आपकी ओवरीज निकालने की ज़रूरत पड़ सकती है या ट्यूब्स निकालने की ज़रूरत पड़ सकती है, तो उसके लिए टेंटेटिव कंसेंट ली जाती है, क्योंकि जब ट्यूब्स परमानेंटली डैमेज हो जाती हैं तो उन्हें निकालना ही इलाज है। उन्हें बचाने के कारण आपको बार-बार सर्जरी करनी करवानी पड़ सकती है। तो उसके लिए झिझके नहीं, कंसेंट दे दीजिए ताकि डॉक्टर फ्रीली काम कर पाए। यदि आपने कंसेंट नहीं दी तो डॉक्टर आपका इलाज पूरी तरीके से नहीं कर पाएंगे और फिर आपको बीमारी बार-बार होगी और आपको बार-बार ऑपरेशन करवाने पड़ेंगे।
दूसरा, यदि एक तरफ की ओवरी निकालने की कंसेंट भी अगर डॉक्टर कहती हैं कि आपको देनी है तो डॉक्टर से समझ लीजिए कि यदि ओवरी को बचाया जा सके तो बचा लीजिए, नहीं बचा सकते तो कंसेंट दे दीजिए, क्योंकि एक ओवरी से भी pregnancy हो जाती है तो घबराएं नहीं। pregnancy और भी तरीके से हो सकती है, डोनर ओवम लिया जा सकता है, बट आपका इलाज सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तीसरा, यदि आपकी बच्चेदानी के अंदर कोई गांठ है तो डेफिनेटली उसमें गांठ निकालने की ज़रूरत है ही, और ऐसी स्थिति में दूरबीन से इलाज हो जाता है। यदि आपकी बच्चेदानी के अंदर गांठ है तो उस गांठ को निकालना ज़रूरी है और गांठ निकालने के बाद pregnancy आराम से हो जाती है, तो उसके लिए घबराएं नहीं और अपनी कंसेंट साइन करके दे दीजिए। अब जब आपको ये समझ में आ गया कि आपकी सर्जरी के अंदर एग्जैक्टली क्या होने वाला है, तो सर्जरी से पहले पेट साफ होने की दवाइयाँ दी जाती है, जिससे कि पेट के अंदर जितनी भी गैस है या कोई भी तकलीफ़ है वो ठीक हो जाए और आंतें आराम से शांत रहे, ताकि सर्जरी आराम से परफॉर्म की जाए। कई बार आंतों का इन्वॉल्वमेंट भी होता है तो आंतों का भी कुछ हिस्सा चिपका हुआ हो सकता है, तो आंतों के ऊपर भी टाँके लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ऐसी स्थिति में आंतों का खाली और शांत होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो पेट साफ होने की दवाई दी जाती है उसे अच्छे से ले लीजिए, उसमें लापरवाही ना कीजिए। तीसरा, जब भी आपको सर्जरी के लिए बुलाया जाता है तो कम से कम छः से आठ घंटे की फास्टिंग की रिक्वायरमेंट होती है। तो डॉक्टर जब भी आपको सलाह देते हैं कि आपको खाली पेट आना है तो आपको खाली पेट ही जाना होता है। यदि आप खा के जाते हैं तो आपको एनेस्थीसिया के दौरान उल्टियाँ हो सकती है, ऑपरेशन के बाद भी तकलीफ़ हो सकती है और आंतों में इन्फेक्शन हो सकता है। तो ऐसी गलती बिल्कुल ना कीजिए। खाली पेट बुलाया तो खाली पेट ही जाना होता है, उसमें पानी भी नहीं पीना होता है। ऑपरेशन से पहले कुछ प्रकार की जांचें भी कराई जाती है, जिससे कि बेहोशी की फिटनेस के लिए बोला जाता है, पीएससी इन्वेस्टिगेशंस होती हैं और उसमें जो भी जांचें डॉक्टर आपको एडवाइस करती हैं उनको प्रॉपर तरीके से करवाने के बाद ही सर्जरी प्लान की जाती है। जब आपकी सर्जरी शुरू होती है तो आपने ये समझ लिया कि दूरबीन के ऑपरेशन होने वाले हैं और दूरबीन के ऑपरेशन चार या पाँच छेद बनाकर ऑपरेशन किया जाता है, इसमें बड़ा चीरा नहीं लगाया जाता है और ये जनरल एनेस्थीसिया में किया जाता है, यानी कि आपको पूरा बेहोश किया जाता है, कमर में किसी प्रकार का इंजेक्शन नहीं लगाया जाता है और ये जो एनेस्थीसिया दिया जाता है वो गैस के द्वारा दिया जाता है और आईवी लाइन से दिया जाता है। तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा, आराम से सर्जरी हो जाती है। बट कई बार जब सर्जरी के अंदर हम लोग देखते हैं तो कई बार ऐसी स्थिति सामने आती है कि जो हमने पहले से आपसे डिस्कस नहीं करी होती है, कई बार सरप्राइजेस भी सामने आते हैं और कई बार नई बीमारियां भी सामने आती हैं। तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर आपसे डिस्कस करती हैं बीच में सर्जरी के दौरान। यदि सर्जरी के दौरान ट्रीटमेंट प्लान में कुछ चेंज होता है तो डेफिनेटली आपको उसे ओपन माइंड से सुनना चाहिए, समझना चाहिए और सोचकर और समझकर कंसेंट देनी चाहिए, क्योंकि बिना कंसेंट के सर्जरी संभव नहीं होती है और जब तक आप कंसेंट नहीं देंगे तो आपका इलाज पूरा नहीं होगा। डॉक्टर की बात पूरी तरीके से सुनकर समझकर फिर फैसला दीजिए। और जब सर्जरी कंप्लीट हो जाती है तो डेफिनेटली एक से दो दिन आपको अस्पताल में रुकना पड़ता है। और यदि दूरबीन से ऑपरेशन संभव हो गया है तो उसमें जनरली किसी प्रकार का परहेज़ नहीं होता है। यदि आंतों का इन्वॉल्वमेंट हुआ है तो हो सकता है कि आपको 24 घंटे के लिए खाली पेट रखा जाए और आपको सिर्फ पानी या नारियल पानी या नींबू पानी बताया गया हो, तो जैसे ही डॉक्टर आपको बताते हैं वैसे ही आप फॉलो कीजिए। और जैसे जैसे आपको दूसरे दिन आपको लिक्विड डाइट पे शिफ्ट किया जाता है, जिसमें कि आपको दाल का पानी दिया जा सकता है, पतली खिचड़ी या दलिया दिया जा सकता है, चाय बिस्किट दिए जा सकते हैं, दही वगैरह दिया जाता है। और तीसरे या चौथे दिन से जब आपको लेटरिन आराम से हो जाती है, मोशन पास हो जाता है, तो फिर फुल डाइट पर शिफ्ट कर दिया जाता है। और इस प्रकार की सर्जरी में जब दूरबीन से संभव होती है तो उसमें दर्द होने की संभावनाएं काफ़ी हद तक खत्म हो जाती है, यानी पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड आपका पेन फ्री होता है। बट फिर भी थोड़ा बहुत अगर आपको पेन होता है तो पेन किलर्स दिए जाते हैं, एज सच उनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। और जब आप हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाते हैं तो डेफिनेटली आप खुशी खुशी घर जा सकते हैं, क्योंकि अब आपकी बीमारी का पूरा इलाज हो चुका है। अब आपको किसी प्रकार का दर्द नहीं है, ना बीमारी का दर्द है, ना सर्जरी का दर्द है। हाँ, आपको कुछ हद तक कमज़ोरी महसूस हो सकती है, तो आप अच्छी डाइट लेंगी तो कमज़ोरी दूर हो जाएगी। खाली पेट बिल्कुल ना रहिए, दो घंटे के अंदर कुछ ना कुछ ज़रूर खा लीजिए, लेकिन थोड़ा थोड़ा खाइए, बार बार खाते रहिए, पानी आप पूरा पीते रहिए, लिक्विड डाइट अच्छे से लीजिए और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ना लीजिए, आराम कीजिए और एनर्जी वाले फूड और फ्रूट्स, जूसेस, सूप ये सब आप आराम से ले सकती हैं। लेकिन किसी भी चीज़ की अति बुरी होती है, बहुत ज़्यादा जूस लेना, बहुत ज़्यादा फ्रूट्स लेना भी पेट के लिए नुकसानदेह हो सकता है, इसलिए नॉर्मल डाइट को फॉलो कीजिए, बहुत ज़्यादा अपनी डाइट में चेंजेस ना कीजिए, हल्की हल्का खाना खाइए, तली भुनी चीज़ें अवॉइड कीजिए, घूमते फिरते रहिए, बिल्कुल बेड रिडन ना हो जाएं, क्योंकि बेड रिडन होने के बाद डेफिनेटली आप पेशेंट बन जाते हैं और यदि आप घूमते फिरते रहते हैं तो आप हेल्दी इंसान बने रहते हैं। सीढ़ियाँ उतर चढ़ सकते हैं, आप नीचे बैठ सकते हैं, घूम फिर सकते हैं, अपना नॉर्मल बॉडी शावर ले सकते हैं, क्योंकि जो ड्रेसिंग होती है वो वाटर प्रूफ होती है। तो डेली शावर लीजिए, अच्छे से धूप में बैठिए, खुली हवा में घूमिए, अच्छा खाते पीते रहिए, तो डेफिनेटली आपकी रिकवरी बहुत अच्छी होगी, बहुत फास्ट होगी और आपकी सर्जरी सक्सेसफुल सर्जरी होगी। तो आपको भी खुशी होगी और आपके डॉक्टर भी आपके ऊपर प्राउड करेंगे कि आप आपने बहुत अच्छे से अपनी केयर की है और सर्जरी का ध्यान रखा है। और फिर भी यदि आपकी सर्जरी के दौरान आपको कोई प्रॉब्लम लगती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं, हम आपके सवालों के जवाब हमेशा देंगे। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।